पंजाब का कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई और जोधपुर का कुख्यात गैंगस्टर कैलाश मांजू एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं। यह दुश्मनी साल 2016 से शुरू होती है, जब लॉरेंस राजस्थान में पैर पसारने की कोशिश कर रहा था। इसलिए लॉरेंस बिश्नोई ने जोधपुर की लोकल गैंग के विष्णु कावा से कांटेक्ट किया और जोधपुर के बड़े बिजनेसमैन की लिस्ट बनाने को कहा। विष्णु कावा ने सबसे पहले लॉरेंस को जैन ट्रेवलर्स के मालिक मनीष जैन और श्रीराम अस्पताल के डायरेक्टर सुनील चांडक की पूरी कुंडली निकाल कर दी। अब लॉरेंस ने इन दोनों बिजनेसमैन से फिरौती मांग ली। फिरौती मांगने के बाद मनीष जैन ने गैंगस्टर कैलाश मांजू से संपर्क किया और फिरौती के बारे में बताया। इस पर कैलाश मांजू ने मनीष जैन को लॉरेंस को फिरौती देने से मना कर दिया और कहा कि मैं देख लूंगा। अब मनीष ने लॉरेंस को फिरौती नहीं दी तो लॉरेंस ने मनीष की लग्जरी गाड़ियों पर फायरिंग करवा दी और फिर से फिरौती मांगी। अब जैसे ही लॉरेंस को पता लगा कि कैलाश मांजू ने फिरौती देने से मना किया है तो लॉरेंस से कैलाश मांजू से फोन पर बात की और कहा कि तुमने मनीष जैन को पैसे देने से मना किया है। इस पर कैलाश मांजू ने कहा कि हाँ, वो मेरा भाई है। फिर लॉरेंस ने कहा कि तुझे ऐसा फंसाऊंगा कि तू याद रखेगा। इस पर कैलाश मांजू ने कहा कि तू गलत नंबर डायल कर रहा है। इसके बाद लॉरेंस बिश्नोई ने कई बार गैंगस्टर कैलाश मांजू पर हमला भी करवाया, लेकिन कैलाश मांजू बच निकला। फिर कैलाश मांजू विदेश भाग गया, लेकिन दोनों की दुश्मनी की आग अभी।